तो इसके बाद 16 माई को ही जो है उमाना की जर्णी स्टार्ट हुई थी फिर इसके बाद अमने प्रीविएस वीडियो में ये पढ़ा था कि कैसे वो जो है अब उसकी अम्मा जो है लंच बोक्स ओपन कलती है सब जो है लंच कलते हैं इसके बाद क्या होता है देखिये आफ्टर लंच सम पिपल स्लेप लंच के बाद कुछ लोग सो गए बट आई वस नाट स्लीपी लेकिन मैं नहीं सोई मैं नहीं सोई थी I kept looking out of the window मैं विंडो के बाहर देख रही थी I saw many fields but they all were brown and dry मैंने बहुत सारे fields भी देखे बाहर सब ब्राउन हो गए थे, dry हो गए थे, सूख गए थे, भूरे हो गए थे Sometimes we passed small village कभी हम छोटे गाउं से भी गुजलते They seems to be flying by और वो हमें ऐसा लग रहा कि सब ओड रहा है जैसे फ्लाई कर रहा है आप इस picture में देखे कि उमाना बैटकी हुई है विंडो के पास और यह जो है यह बाहर का area उसे दिख रहा है Do you know that when the train is at a very high speed, things outside seems to running in the opposite direction So आपको पता है कि जब हम train में बैठते हैं और वो बहुत speed में होती है तो हमें सारी चीजे जो है अपने opposite direction में भागती भी दिखती हैं अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो हमें जो चीजे हैं यहां कि वो सब ऐसे जाते भी दिखेंगे कि वो opposite direction में जो है जारी अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो Earlier I was really hot Now Sorry Earlier it was really hot now that it is evening there in some breeze इसके बाद जो है दिन में जो है बहुत धूप हो रही थी बहुत गरम फील हो रहा था लेकिन जब शाम होई तो जो है बहुत मंद मंद सी हवा चलने लगी बहुत अच्छी सी हवा चलने लगी The sun is slowly setting and the sky was become orange I have never seen it look like this in Ahmedabad मैंने कभी जो है ऐसे Ahmedabad में नहीं देखा था We have just passed the station called Valsad हमने जो है Valsad station को cross किया, pass किया, the train stopped for only two minutes but even for the short time there was so much noise So Umana क्या कहती है कि हमने Valsad station पे जो है जो train थी वो बहुत कम समय के लिए कुछ minute के लिए रुखी और इस टाइम पे भी मतलब उसने जो बहार देखा बहार से voice सुनी तो उसने देखा कि उतने में भी जो है यहां कितनी जादा noise थी क्या noise थी चाय गरम चाय वन मैन वस कॉलिंग बटाटा वड़ा बटाटा वड़ा वहां पे लोग चला रहे थे बेशने वाले कोई चाय गरम चाय कह रहा था कोई वटाटा वड़ा बेच रहा था ओकी तो होते हैं ऐसा यूसली स्टेशन पे जो है लोग खाने पीने की चीजे जादा बेचते हैं नाव कम तो नेक्स पेज पूरी साक दूट थंडा दूट पिपल वर सेलिंग और बाइंग फूट ऑन दा प्लेटफॉर्म और लोग क्या कर रहे थे कि यह सारी चीजे प्लेटफॉर्म पे बेच भी रहे थे और कुछ लोग खरीद रहे थे और हमने भी जो है विंडो के थू जो है क्या खरीद है अब बनाना खरीदे और चीकू जो है बनाने की विंडो के थू हमने यह दोनों चीजे खरीदे और ही और फ्योंके सिरा बनाने के खर नारीडबा जोनों जो ही खरीदेवो बनाने की इनाट क्या थे देखा, और स। लोग कि यह कन देखा इसी चीज होती हैं जो बेच जाते हैं रिल्वे स्टेशन के बाहर तो mostly toys, fast food, चाय गरम, गरम चाय, फूरी and vegetables, बटाटा वड़ा, एल्सेक्टर, so these things commonly जो है आपने देखे होंगे की स्टेशन पे जो है बेची जाती है, now 16 माई, 16 माई की ही जो है थोड़ी सी और चीजी यहां पे अभी बची हुई है, तो चलिए अब देखते हैं क्या होता है, अब ओमाना क्या कहती है, I have made some friends, मैंने कुछ दोस्त भी बनाए, they are Sunil and Un, जो थे Sunil और Un थे, जो मेरे दोस्त थे, they are going to their grandmother's house in Kaujikot, वो लोग जो अपनी grandmother के घर जा थे, कहां जा थे, Kaujikot जा रहे थे, Sun Sunil था, उसने मुझे कुछ story की books भी दी थी पढ़ने के लिए, a little while ago, I went to brush my teeth, but there was no water in the bathroom, somebody said that it will only be filtered at the next big station, इसके बाद क्या हुआ कि मैं जो है brush करने गई अपनी तीथ को, लेकिन उस time पे brush करने, जब मैं brush करने गई अपनी तीथ को, तो वहाँ पे water नहीं था, bathroom में जो है water न ने बताया कि अब जो है next station जो आएगा, जो बड़ा station आएगा, वहाँ पे जो है water भड़ा जाएगा, now come to next page, so why do you think there was no water in the bathroom of the train discuss, आपको क्या लगता है कि जो train की bathroom होता है, वहाँ पे जो है water नहीं होता है, mostly जो है नहीं होता है, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इतने लोग होत जो है water को use करते हैं, तो use करने के बाद जो water खतम हो जाता है, तो next session पे जो है उसे फिल कराया जाता है, now imagine that you are going to a long journey, what are the things that you will take with your help past the time, so आप सोचिए कि आप अगर long journey पे जा रहे हैं, एक दो दिन की journey है, तो आप अपने साथ कौन सी चीज़े ले जाएंगे, जिससे आपका time जो है cut जाए, so these things you can think about कि आप क्या ले जाएंगे, story books ले जाएंगे, okay, now can you recognize who are these people, shown in the picture, what work do they do, discuss, आपको अब यहाँ पे कुछ pictures दिखेंगे अपनी बुक में, page number 52 में, आपको इन सभी के name लिखने है, so this one work you can do yourself, okay, so you have to write the name of first, second, third, fourth, fifth, sixth and seventh one, so आपको इन pictures में यह जो काम कर रहे हैं, जो work कर रहे हैं, आपको इनको पहचानना है, उनके name लिखने है, so पहरा मैं यहाँ पे first, कौन है, आपे देखेंगे, क्या काम करते हैं, यह सामान luggage को जो है, यहाँ से यहाँ अपने सर पे रखके ले जाते हैं, तो कौ होते हैं, कूली, so you can write the name here, कूली, now next, आपने देखा हैं, की green कलर की जंडी होती है, उनके हाथ में, जब यह दिखाते हैं, तो train run करना शुरू करती है, कौन होते हैं, so you can write here, guard, now third, जो first seat पे होते हैं, जो train को चलाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, driver, 4th, आपने देखें, जो TC होते हैं, जो हमारे ticket checker करने आते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, ticket checker, 5th, जो guard, जो police वाले होते हैं, जो हमारे safety के लिए होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, railway police, फिर इसके बाद, 6th number पे आपका है, cleaning people, जो लोग, जो है, platform को, railway को साफ करते हैं, and after that and last one, 7 7th one is ticket sheller, ये जो हमें ticket देती हैं, okay, so इनको हम कहते हैं, ticket sheller, so this is your chapter 6, and today your chapter 6 completed, in my next video, I will explain chapter 7, or some notebook work also, so your work is, you will do your book work, page number 51 and 52, so thank you so much.